हेलो फ्रेंस, स्वागत है आप सभी का हमारे चाइनल डिप्लोमा क्लासिस में तो अगर आप लोग भी भी हार पोलिटेकनिक लेटरल एंटरी के स्टुडेंट हैं और आपका पोलिटेकनिक कलुच में एडमिशन हो गया है ओ भी सिभील ब्रांच से या सिभील रूलर ब्रांच से तो यह वीडियो आप लोग के लिए काफी इंपोर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में हम भी हार पोलिटेकनिक लेटरल एंटरी स्टुड यानि सेकेंड इयर का जो है सिलेबस को बताने वाले हैं कि राखिर आप लोग के ब्रांच में कौन कौन से सब्जिक्ट्स पढ़ने होते हैं थार्ड सेमेस्टर में तो सबसे पहले हम आपको एक बात बता दें कि जो आप लोग का पहले बोड था उसका नाम था BCECE ठीक है लेकिन अब जो आपका बोड हो गया है वो हो गया है State Board of Technical Education बिहार तो ये तो किलियर हो गया कि अब जो आप लोग का बोड है वो चेंज हो गया है और उसका नाम हो गया है SBTE अब चलिए हम बात कर लें कि आपके ब्रांच में यानि सेमेस्टर थर्ड में कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ने है और आखिन कौन सब्जेक्ट का कितना नमर से क्वेशन पूछा जाता है आपके एक्जाम में तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं पहला सब्जेक्ट का नाम है Applied Mathematics Second दूसरा सब्जेक्ट है Surveying तीसरा सब्जेक्ट है Building Construction चोथा सब्जेक्ट है Building Drawing और पाचवा सब्जेक्ट है Concrete Technology अब चलिए हम बात कर लें कौन सब्जेक्ट से कितना नमर का एक्जाम होता है तो सभी से साव सो नमर का एक्जाम होता है यानि जो है Totally 500 नमर का एक्जाम होता है जिसमें से आपको सड़े 300 नमर का एक्जाम होता है ए External होता है यानि दूसरे सेंटर पर आपको जाकर के एक्जाम देने होते हैं वहीं हम बात कर लें ए जो 20-20 नमर है तो एह होता है Class Test यानि आप लोग इसको Internal एक्जाम भी बोल सकते हैं और बाकी यह जो है 10-10 नमर एह होता है यानि Teacher Assessments यानि Student और Teacher के बिहेव पर मिलता है कि किस परकार से बिवहार रहा है आपके और सर के बीच में तो यह तो हो गया 500 नमर ठीक है और उसके बाद जो नमर है यह होता है Practical में तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं Practical के अंदर दो Subjects आते हैं पहला है Surveying Lab और दुसरा है Construction Lab तो इसका भी जो टोटल नमर है 50 और 50 यानि कितना हो गया 100 तो 100 और यहाँ पर 500 यानि 600 उसके बाद जो होता है Termwork होता है तो Termwork टोटली 150 नमर का होता है यानि जब आप तीनों को add करेंगे तो जो आप लोग का exam है साड़े 700 नमर का होता है अब चलिए हम बात कर लें कि आपको कौन से Subject में कौन कौन से Topics पढ़ने होते हैं तो सबसे पहले हम बात कर लें Applied Mathematics Second में तो देखिए इसमें आपको जो है पहला यूनिट है ओ है Integration जो आप लोग 12 में परके आई होंगे ठीक है तो Integration में आप लोग देख सकते हैं क्या क्या परना है Definition of Integration as Anti-Derivative Integration of Standard Function इसी परकार से जब आप लोग इसको Scroll करेंगे तो आप लोग देख सकते हैं उसके बाद परना है Application of Definite Integral उसके बाद जो Second Unit है एह है Differential Equation उसके बाद जो है तिसरा यूनिट में आपको परना है Pro Ability Restive Vision ठीक है अब चलिए हम बात कर लें चौथा यूनिट में आपको क्या परना है तो इसमें आपको परना है Numericals Method ठीक है जिसको आपको BAC के अंदर परना होता है जिसमें आपको TIN Topic इसमें होता है और दो Topic इसमें होता है तो पहला Topic है Bisection Method दूसरा है Regular Falsy तिसरा है Newton Rapson उसके बाद होता है Goss Elimination उसके बाद होता है Goss Siddal तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पढ़े आपसे एक छोटी से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे चैनल पर नई है तो इसे सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले वीडियो का अपडेट आपके पस जाते रहे और जो है दूसरा सब्जेक्ट है उसका नाम है Surveying ठीक है तो Surveying में फर्स्ट उनिट के अंदर आपको पढ़ना है Types of Surveying दूसरा उनिट के अंदर पढ़ना है Chain and Cross Stop Surveying तीसरा उनिट में पढ़ना है आपको Compass Surveying जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं अब चलिए हम बात कर लें चौथा उनिट में आपको क्या-क्या पढ़ना है तो आप लोग अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं Labeling उसके बाद जो है Controlling उसके बाद आपको पढ़ना है Area and Volume Measurement तो यह तो आपका दूसरा सब्जेक्ट के लिए हो गया अब आता है तीसरा सब्जेक्ट इसका नाम है Building Construction जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं तो इसके अंदर फर्स्ट आपका उनिट आता है Building Components and Material और उसके अंदर आपको कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स पढ़ने होंगे जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं दूसरी इउनिट के अंदर में आपको पढ़ना है Construction of Structure ठीक है उसके बाद जो आपनों का तिसरा इउनिट है इसमें पढ़ना है Construction of Super Structure ठीक है चवथा जो इउनिट है इसमें आपको पढ़ना है Building Finishes ठीक है उसके बाद जो आपनों का अंतीम इउनिट है इसमें पढ़ना है Building Maintenance याने Building को आप लोग किस परकार से Maintenance कर सकते है उसके बाद जो है आपका चवथा सब्जेक्ट है इसका नाम में Building Drawing ठीक है तो इसके अंदर आप लोग देख सकते हैं First Unit Second Unit Third Unit Fourth Unit यानि इसमें आपको 40 Unit को पढ़ना है अब चलिए हम बात कर ले जो आप लोग का आंतिम चेप्टर है Sorry आप लोग का जो सब्जेक्ट है Concrete Technology तो इसके अंदर भी आपको 6 Unit से प्रहाई करना है तो इसमें आपको Cement के बारे में पढ़ना है कि Cement क्या-क्या मिलकर बनता है यानि 440 Job Cement इसका नाम है 440 of Concrete उसके बाद आप लोग को पढ़ना है 4th Unit में Political Control of Concrete इसके बाद जो आप लोग का 5 वा यूनिट है Extreme Weather ठीके और जो आप लोग का आंतिम यूनिट है इसमें आपको पढ़ना है 440 of Special Concrete तो बस यहीं सिलेबस था Civil Engineering का तो अगर आप लोग इस सिलेबस को लेना चाहते हैं तो आप लोग हमारे नमबर